जो हे दोस्तो कैसे हो आप सभी, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तो क्या आप भी एक अच्छा सा क्यामरा स्मार्ट फोन डूब रहें, फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी के लिए तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आ चुका हूँ टॉप फाइब बेस्ट कैमरा स्पार्ट फोन्स अराउंड 20,000 रुपीज और हाँ दोस्तो वीडियो के आखिर में हम ये भी जानेंगे कि आप के लिए कौन सा परफेक्ट रहेगा तो वीडियो के इंट तक ज़रूर से बने रहेगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेर करने के साथ चैनल को सबस्क्राइब और घंटी बटन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा तो चलिए शुरू करते हैं मेरा नामे राम और गैजट नियू जिंदी पे आप सभी का स्वागत है तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस लिस्ट को और सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर Redmi की दरब से आने वाले Redmi Note 11 Pro Plus की यह फोन आपको दोनों ही साइट Corning Gorilla Glass Spike Protection के साथ में मिलता है याने कि फोन की जो build quality है वो आपको काफी प्रीमियम दी गई है साथी में यह फोन हलके फूल के water और dust protection के साथ में आता है तो build quality यहाँ पर काफी अच्छी है वही पर डिस्प्ले की बात करें back side में आपको यहाँ पर मिलते हैं 3 cameras main camera लगावा 108 megapixel का 8 megapixel का ultra white 2 megapixel का macro और 16 megapixel का selfie snapper camera से एट आप phone का यहाँ पर काफी अच्छा दिया गया daylight में photos भी काफी गमाल की निकल कर आती है वही पर video output की बात करें तो front और back camera से आप यहाँ पर HD की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकेंगे अप्टू 60fps और बैक के अनर से आपको यहां पर Ultra HD की वीडियो रिकॉर्डिंग का ओप्शन भी मिल जाएगा अप्टू 30fps वैसे आपको बता दूग कि आपको और backside में आपको यहां पर 5000 mH की बैटरी मिल जाती है जहांपर 67 की चार्जिंग का सैप्ट दिया गया गया है साथ रह साथ आपको यहां पर charging के लए Type Solo pod भी मिल जाती है तो battery मोडुल भी phone का यहां पर अच्छा मिल जाता है तो देखा जाए guys, तो अगर आप एक camera center की smartphone लेना चाहें, इस budget में तो आप Redmi Note 11 Pro Plus की तरफ देख सकते हैं, बात करने pricing की, 6GB RAM और 128GB storage के लिए आपको देने होंगे 19,999 बरपे, तो चलिए अब बढ़ते हैं लिस्ट के अगले phone की तरफ और दोस्तो अगला smartphone है यहाँ पर, Realme Guard 10 Pro Guys, यह जो phone हैं आपको पूरी तरह से plastic build पर मिलता है, बट build quality और design phone के बहुत कमाल के दिये गए, वैसे अगर display की बात करें, तो phone के अदर 6.72 inches की एक बड़ी सी Full HD Plus वाली IPS LCD पैनल दी गई है, साथ ही में Corning Gorilla Glass का prediction है, 700 needs की आपको यहाँ पर brightness मिल जाती है, 120Hz की higher refresh rate और 240Hz की touch sampling So display quality यहाँ पर आपको अच्छी मिल जाती है, उसमें आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली, camera's की बात करें, तो back side में आपको यहाँ पर मिलते हैं दो camera's, जहाँ पर main camera लगा हुआ 108MP, 2MP का depth और 16MP का selfie snapper, camera setup phone का यहाँ पर decent है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर output क काफी अच्छी निकल कर आते हैं, daylight और low light में भी आपको यहाँ पर काफी अच्छी images मिल जाती है, वीडियो की बात करें गाईज, तो आप यहाँ पर front और back camera से full HD की video recording कर सकेंगे, up to 30fps, performance की बात कर ले, तो phone के अदर आपको मिलता है 6NM based Qualcomm Snapdragon 695 का 5G chipset, और गाईज, यह smartphone अ आपको यहाँ पर 5000 mH की battery और 33W charging का support मिल जाता है, charger आपको box से अंदर मिलता और charging के लिए Type-C वाली port दी गई है, कुछ extra features की बात करें, तो side mounted fingerprint sensor, 3.5 mm का jack, dual stereo speakers, hybrid card का option, और दोस्तों यह phone आता है Android 13 पर जो की बहुत अच्छी बात है, तो software आपको यहाँ पर काफी अच्छा म तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं लिसके अगले phone की तरफ और अगला smartphone एक non Chinese phone है जो की आपको काफी अच्छे camera's के साथ में मिलता है, और यह phone है आपको Samsung का Galaxy M33, बात करें इस phone की दोस्तों तो यह smartphone पूरी तरह से आपको plastic build पर मिल जाता है, बट build quality और design काफी अच्छे दिय तो display quality budget के साब से आपको ठीक मिलती है, लेकिन colors वगेर आपको यहाँ पर काफी अच्छे देखने को मिल जाते हैं, वही पर अगर हम बात करें cameras की, तो back side में आपको यहाँ पर मिलते है quad camera, जहाँ पर main camera लगवा 50 megapixel का, 5 megapixel का ultrabite, 2ka micro, 2 megapixel का depth, और 8 megapixel का selfie snapper, camera setup फोन का यहा यहाँ पर ultra HD की video recording कर सकेंगे, up to 30fps, और front से आपको यहाँ पर full HD की video recording का option मिल जाएगा, up to 30fps, तो चलिए अब बात करते है, performance की दोस्तों, तो इस phone के अंदर आपको मिलता 5NM, Exynos 1280 का chipset, जो की दोस्तों एक decent सा chipset है, यह gaming के लिए बना हुआ नहीं है, लेकिन फिर भी यह स्मार्टफोन अंदुतों पर लगबग यहाँ पर 4 लाग के आसपाल स्कोर करता है, तो performance आपको यहाँ पर अच्छी निकाल कर देता है, इन सभी के अलवा LPDDR4 XE RAM और UFS 2.2 अला स्टोरेज भी आपको दिया गया है, तो performance में आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आत ट्रिपल काड का ओप्शन और दोस्तों यह फोन आता है Android 12 पर जहाँ पर आपको Android 13 का अपडेट भी बहुत जल देखने को मिल जाएगा, वैसे यह स्मार्टफोन अब टू 12 फाइजी बाइन को सपोर्ट करता है, तो यह काफी अच्छी बात है, बात करें प्राइसिंग की, यह जो फोन है, यह आपको मिलता है 6GB RAM 128GB storage के साथ में लगबा 19,000 रुपे की प्राइस पर, बड़ दोस्तों मैं कहूंगा कि सेल में यह जो स्मार्टफोन है आपको 15-16,000 रुपे की प्राइस पर मिल जाता है, तो आप उस दौरान स्मार्टफोन को चेकाउट कर सकते हैं, बढ़ते हैं लिस्त के एक लिए फोन की तरफ और यह स्मार्टफोन आपको क्यामरास के साथ साथ अच्छा खासा OIS का फीचर भी देता है, यह स्मार्टफोन है Motorola का G82, बात करें इस फोन के दोस्तों तो यह फोन आपको पूरी तरह से प्लास्टिक बिल्ट पर मिलता है, ब 120Hz के higher refresh rate और 360Hz की test sampling rate, so display quality यहाँ पर आपको काफी कमाल की मिलती है, वहीं पर cameras की बात करें, तो back side में आपको यहाँ पर triple cameras दियेगें, जहाँ पर main camera लगाए 50MP का और यहाँ पर आपको OIS का feature मिल जाता है, साथ ही में 8MP का ultrawide, 2MP का macro और 16MP का selfie stamper, camera setup phone का यहाँ पर काफी रही बात video output की, तो दोस्तों आप यहाँ पर front और back camera से full HD की video recording कर सकेंगे, up to 30fps, performance की बात करें तो दोस्तों इस पून के अदर आपको 6NM base, Qualcomm Snapdragon 695 का chipset, बढ़का इस यह जो smartphone यह अराउंड 4 लाग के आसपास on-2-2 पर score कर जाता है, तो performance आपको यहाँ पर अच्छी निकाल वही पर extra features की बात कर लें, तो side-mounted fingerprint sensor, 3.5mm का jack, dual stereo speakers, hybrid card का option, और Android 12 के साथ में इस smartphone आपको मिलेगा, लेकिन Android 13 आपको बहुत जल इस phone के अंदर भी देखने को मिल जाएगा, तो दोस्तों अगर आप यहाँ पर stock UI के साथ में एक अच्छा सा camera phone लेना चाहे तो आप इस phone की त कमाल के दिये गए है, साथ ही साथ इस phone के display की बात करें, तो 6.4 इंचेस की आपको यहाँ पर display मिल जाती है, Full HD Plus का resolution है, Panda Glass का support है, और AMOLED की पैनल आपको यहाँ पर दी गई है, इन सभी के अलावाद 1300 नीट्स की brightness है, HDR10 Plus का certification, 90 Hz की refresh rate और 240 Hz की dust sampling rate मिल जाती है, दोस्तों यहा यहाँ पर quarter drop 9 से काम चलाना पड़ेगा, camera's की बात करें, तो back side में आपको यहाँ पर 3 camera's मिलते हैं, जहाँ पर main camera लगावा है 64 megapixel का, 8 megapixel का ultra wide, 2 megapixel का macro shooter, और 16 megapixel का आपको यहाँ पर selfie snapper दिया गया, camera setup phone का यहाँ पर अच्छा है, daylight में बहुत अच्छे perform करते हैं, low light में भी आपको यहाँ पर decent output मिल जाते हैं, वहीं पर video output की बात करें, तो back camera से आप यहाँ पर ultra HD की video recording कर सकेंगे, up to 30 fps, और front से आपको यहाँ पर full HD की video recording का option मिल जाता है, up to 30 fps, चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं आप यहाँ पर performance की, तो इस phone के अंदर आपको मिलता है 6NM based Qualcomm Snapdragon 778G की का chip set, लेकिन इस phone के अंदर आपको LPDDR4X की RAM और UFS 2.2 अला storage देखने को मिलता है, so performance में आपको यहाँ थोड़ा से changes देखने को मिलता है, जी हाँ दोस्तों, यह smartphone अंदे तो पर लगवाग 5,000,000,000,000 के स्कोर करता है, जो कि देखा जाए तो अच्छे score है, performance wise आपको यहा यहाँ पर अच्छा दिया गया है, वही पर कुछ अदर फिचर्स की बात कर लें, यहाँ पर आपको मिलता है अंडर डिस्प्ले फिंगर पिंट्स है, डियोली स्टीडियो स्पीकर्स का support दिया गया है, साथ ही यह phone आता है latest Android 12 पर, लेकिन बहुँचार Android 13 का update भी आपको यह मिलने माला है, और याद रखिएगा कि आपको यहाँ पर 3.5mm को जैक और कोई भी card option देखने को नहीं मिलते हैं, तो दोस्तो गेमिंग के साथ साथ आपको यहाँ पर काफेची camera's भी मिल जाते हैं, तो अगर आप इसमें interested है तो आप इस phone की तरफ देख सकते हैं, बात कर लि सकते हैं, वही पर अगर आपको अच्छी performance चाहिए, अच्छे cameras वगरा चाहिए, तो आप यहाँ पर Redmi का Note 11 Pro Plus, Realme का 10 Pro 5G, और साथ ही साथ IQ का Z6 Pro, यह तीनों ही आपको बहुत अच्छी performance और बहुत अच्छे cameras के साथ में मिल जाएंगे, रही बात दोस्तों यहाँ पर Moto G82 की तो यह आपको थोड़े से natural color के साथ में output देगा, लेकिन इसके भी output काफी कमाल के होते हैं, तो आप चाहें तो इसे भी checkout कर सकते हैं, और हाँ दोस्तों हमने सभी के link भी नीचर discussion box में दे रखें, तो आप एक बार देख लीजेगा, और उमीदे आप सभी को आज की वीडिय तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को दबाना बिलकुल मत भूलिएगा, चलिए मिलते हैं स्विक और वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, धन्यवाद